हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ripple से रिलेटेड एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ के बारे में, जो कि बड़ी न्यूज़ है क्योंकि इनका जो केस है वो एसईसी के साथ में चल रहा था, आप सभी को यहाँ पे पता होगा। और वो जो केस है वो लगभग अब एंड होने की कगार पे है और यहाँ पे क्लियर जो विन है वो यहाँ पे ripple करता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही एक और बड़ी न्यूज़ है, उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। xrp का प्राइस प्रेडिक्शन भी देखेंगे क्योंकि Whales जो हैं वो काफ़ी बुलिश हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा जिससे आपको ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। और अगर आप xrp फ़ैन हैं तो ये न्यूज़ आपके लिए बहुत अच्छी हो सकती है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना है। तो चलिए चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पे xrp के बारे में। तो यहाँ पे अगर आप देखो, Ripple SEC make final bid for a quick win in XRP lawsuit. तो यहाँ पे xrp के खिलाफ SEC ने एक केस फाइल किया था, जहाँ पे इनका ये कहना था कि xrp मतलब जो ripple है उन्होंने जो xrp coin है उसकी जो सेलिंग है यहाँ पे as a security 1.3 billion unregistered security offering की करी है। जैसे ही यहाँ पे टोकन क्रिएशन हुआ 2012 में xrp को यहाँ पे फाउंडर्स ने बनाया था और उसके बाद में SEC ने 2020 में ये केस इनके खिलाफ जो है रजिस्टर्ड किया, जहाँ पे बोला गया कि 1.3 बिलियन की अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटी ऑफरिंग करी गई है और xrp को एक सिक्योरिटी एज ए सिक्योरिटी ये देखते हैं। और इसके बीच में यहाँ पे SEC और xrp ripple के बीच में यहाँ पे केसेस चल रहे थे और अभी ये फाइनल पोजीशन पे आ चुका है कि अब यहाँ पे जो ripple है वो यहाँ पे विन करता हुआ क्लियर दिखाई दे रहा है। तो अगर ऐसा होता है तो xrp के लिए बहुत पॉजिटिव हो सकता है। साथ ही यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो ripple के जो CEO हैं उन्होंने भी यहाँ पे ट्वीट करके बोला है, देखो दिसंबर 3 को, I said it on day one, we will aggressively fight to get clear rules for the entire industry in the US. Congrats to all uh, of team Ripple for creating us in the in this point to this point. तो यहाँ पे इनका भी ये कहना है कि कहीं ना कहीं जो xrp के ऊपर जो ये केस किया गया था वो गलत था और यहाँ पे अब जो है ये विन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक पॉजिटिव ट्वीट है। साथ ही यहाँ पे इन्होंने ये भी कहा था कि अगर ये जो है ना हारते हैं तो यूएस को ये छोड़ देंगे और ऐसे में xrp के लिए नेगेटिव भी हो सकता था, पर ये फाइनली जो है ये विन करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि xrp से रिलेटेड बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। साथ ही एक और बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे आ रही है कि जो ripple है वो यहाँ पे यूएई के साथ में पार्टनरशिप कर रहा है इनके EXCHANGE से रिलेटेड। साथ ही जेपी मॉर्गन भी इनके साथ में ज्वाइन हो रहा है। तो यहाँ पे इससे रिलेटेड जो न्यूज़ है वो ये है कि यहाँ पे जो अल फरदीन EXCHANGE है, एलएलसी है, ये कोलैबोरेट कर रहा है ग्लोबल लीडर जेपी मॉर्गन, साथ ही यहाँ पे ripple भी आ रहा है। तो ripple के लिए एक और बहुत पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे ये भी हो जाती है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है this partnership will see Al Fardeen join Ripple's cloud based global financial network Ripple net cloud and allow AI uh, Fardeen's customer to remit money internationally in real time at any time of day all year around. तो यहाँ पे ripple जो है आ, वैसे ही आपको पता है कि ये आ, जो क्रॉस बॉर्डर सेटलमेंट है उसके लिए यूज़ किया जाता है और यहाँ पे अब ये एल, ये जो अल फरदीन EXCHANGE है इसके साथ में पार्टनरशिप कर रहा है जो कि यूएई का है। साथ ही इनके साथ में यहाँ पे जो जेपी मॉर्गन है वो भी पार्टनरशिप कर रहे हैं। तो जेपी मॉर्गन के साथ में xrp भी यहाँ पे यूएई को ज्वाइन कर रहा है जो कि एक बहुत बड़ा ग्लोबल लीडर है जेपी मॉर्गन। तो ये भी एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है xrp के लिए। अगर यहाँ पे देखा जाए तो Whales बहुत ही ज़्यादा बुलिश हैं। Whales क्यों बुलिश है उसके पीछे का राज यहाँ पे आप सबको पता चली गया है। Whales इसलिए बुलिश हैं क्योंकि xrp का जो लॉ सूट जो फाइल किया गया था ये xrp अब यहाँ पे ripple जो है विन करते हुए दिख रहा है और ऐसे में Whales ने यहाँ पे बहुत बड़े लार्ज अमाउंट में यहाँ पे जो xrp है वो ट्रांसफ़र किए हैं। लगभग 110 मिलियन डॉलर समथिंग का 2 करोड़ 80 लाख के आसपास में यहाँ पे जो xrp हैं वो यहाँ पे ट्रांसफ़र किए गए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा बुलिश है xrp के लिए। तो xrp के चार्ट में हम यहाँ पे देखते हैं कितना xrp यहाँ पे पंप कर सकता है अगर ये सब पॉजिटिव सब चीज़ें रही। अभी तो xrp का प्राइस अगर आप देखोगे तो डाउन है, पर जब न्यूज़ आई थी तो उस समय पंप करके लगभग 0.42 सेंट गया था। अभी थोड़ा बहुत नीचे यहाँ पे चल रहा है, पर देखो आगे आने वाले 13 और 14 को इवेंट है यहाँ पे आ, जो कि सीपीआई डेटा और यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाइक होने वाला है। इंटरेस्ट रेट हाइक कम होगा, बीटीसी पंप करेगा तो xrp में भी एक जंप देखने को मिल सकता है और जब इसका फाइनल रिजल्ट जब यहाँ पे आएगा तो xrp में एक अच्छा बाउंस देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि हम यहाँ पे पॉइंट फाइव ज़ीरो जो सेंट है उसके ऊपर भी यहाँ पे आ जाएं। तो डिप में अगर आपको बाय करना है तो लगभग 34 से 35 सेंट के आसपास में बाय करिए। थोड़ा बहुत यहाँ पे नीचे की ओर आ सकता है, पर यहाँ से अपसाइड जाने के चांसेस बिल्कुल यहाँ पे xrp पे दिख रहे हैं। अपसाइड में जो टारगेट है 0.50 प्लस ही आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर इस लेवल के करीब में हम यहाँ पे ऐड करते हैं तो लगभग 50% चांसेस हैं कि यहाँ पे अपसाइड में मूव आपको देखने को मिल जाए। अभी तो ये थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में दिख रहा है, पर आने वाले टाइम में अगर 34 35 सेंट के करीब में मिलता है तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छी डील रहेगी आपके लिए, डिप में बाय करना चाहिए। xrp अब थोड़ा सा आ, जो है वो सिक्योर होता हुआ यहाँ पे दिख रहा है और ऐसे में एक अच्छी रैली इसमें देखने को आगे चल के मिल सकती है। और जब Whales यहाँ पे इतने बड़े बुलिश हों तो आपको भी थोड़ा बहुत बुलिश होना चाहिए। और ये जो न्यूज़ है, जो पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है वो काफ़ी अच्छी है। तो इससे अंदाज़ा यही लगाया जा सकता है कि आगे चल के ripple में एक अच्छा मूव आना चाहिए। अभी तक जो है ripple को आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा मूव नहीं दिखाया था क्योंकि यही सारी नेगेटिव न्यूज़ जो है मार्केट में चल रही थी, पर फाइनली अब जो है पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है। तो अगर आपको डिप में बाय करना है तो बाय करके आप चल सकते हैं। रिस्क आपका रहेगा, रिवॉर्ड आपका रहेगा, मेरा काम है आपको बताना। बाकी यही थी दोस्तों आज की न्यूज़। आई होप आपको न्यूज़ अच्छी लगी होगी। न्यूज़ अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो, शेयर कर दो और अगर आप xrp फ़ैन हो तो डिप में आप बाय कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.